दोस्तों, मैं संतोष कुमार सिन्हा आप सबका स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Stock Learning. अभी हम बात करेंगे कि alok industries ने जो नया Shareholding Pattern अपलोड किया है जून का और जो पहले इन्होंने अपलोड किया था मार्च का, इन दोनों में डिफरेंस क्या है। और साथ ही मैं ये बताने की कोशिश करता रहा हूँ कि ये जो यूट्यूब में जो भी चैनल मैं बना रहा हूँ और जो भी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ ये आपके नॉलेज पर्पज़ के लिए है, ताकि मेरे भाई लोग ये जान सकें कि क्या-क्या एक्टिविटीज़ हो रही है, कितने लोग इस Shareholding Pattern में मतलब कितने लोगों ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, कितने लोगों ने अपनी होल्डिंग घटाई है, मैं इसके बारे में बात करूंगा। और साथ ही आप लोग कमेंट में मुझे ये बताएंगे कि मेरा जो वॉइस का प्रॉब्लम था वो अब ठीक हुआ है या नहीं हुआ। जैसा कि मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि मैं एक दो दिन के अंदर मैं कोशिश करूंगा कि मैं इसको सही करूं, तो आप लोग मुझे बताएंगे। तो आज हम बात करेंगे सबसे पहले जो Shareholding Pattern है उसके समरी पे बात करेंगे कि ओवरऑल है क्या ये। दूसरे हम बात करेंगे पब्लिक Shareholding Pattern पे। इन दोनों चीज़ों में summary of Shareholding Pattern और पब्लिक Shareholding Pattern, इसमें मैक्सिमम चीज़ें कवर हो जाएंगी और आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है, ये इंफॉर्मेशन आपको रखना चाहिए। तो हम आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं Shareholding Pattern की समरी के ऊपर। तो इसमें हम बात करेंगे कैटेगरी ऑफ शेयर होल्डर की, जिसमें कि प्रमोटर्स और प्रमोटर ग्रुप के पास कितने परसेंट शेयर अब हैं, पब्लिक के पास कितने हैं और टोटल कितने पास है। तो मार्च में जो डेटा अपलोड हुआ था उसके अकॉर्डिंग उसके हम तुलना करेंगे जून वाले जो Shareholding Pattern जो अभी latest आया है इसके ऊपर। तो दोस्तों मार्च में जो इनका Shareholding Pattern था उसके मुताबिक प्रमोटर जो ग्रुप थे उसमें नौ लोग थे और जो जून वाले में इसमें चार लोग हैं, यानी पांच जो प्रमोटर्स हैं वो उसमें से निकल चुके हैं। उसके बाद फिर हम बात करेंगे इसमें चेंजेस कितने हुए हैं। तो आप देखेंगे कि इसमें से पांच लोग जा चुके हैं और इनका जो है वो 135 करोड़ सॉरी तेरह करोड़ उनसठ लाख ग्यारह हज़ार आठ सौ चौवालीस शेयर जो है वो कम हुए हैं। उसके बाद फिर जो पब्लिक पब्लिक ग्रुप में टोटल जो शेयर होल्डर्स थे वो थे दो लाख अट्ठाईस हज़ार नौ सौ चौरासी और इनके पास जो टोटल शेयर था वो आप देख रहे हैं और इनकी शेयर होल्डिंग थी तिरानवे दशमलव आठ पाँच। और जो जून में जो पब्लिक होल्डिंग में जो लोग आए हैं तो वो बढ़े हैं, वो दो लाख सतासी हज़ार सात सौ एक हो गए हैं। यानी नंबर ऑफ शेयर होल्डर जो है वो ये आपके अंठावन हज़ार सात सौ सत्रह जो है नए लोग आए हैं पब्लिक शेयर होल्डिंग में, यानी सिक्स पॉइंट वन फाइव जो होल्डिंग है बढ़ी है इनकी। यानी कि जो प्रमोटर्स ग्रुप का जो सिक्स पॉइंट वन फाइव था वो आ गया है अब पब्लिक होल्डिंग में, यानी प्रमोटर्स का ख़त्म हो गया है और वो पब्लिक होल्डिंग में वो सारे शेयर्स आ गए हैं।
अब हम जो है इसको कंपेयर करेंगे। अभी तो मैंने परसेंटेज बताया और आगे हम बढ़ते हैं और बात करते हैं पब्लिक Shareholding Pattern की। इसमें जो हमारे पास हैं वो म्यूचुअल फंड्स की बात करूंगा, फॉरेन पोर्टफोलियो में जितने लोग थे उनकी बात करूंगा, फिनेंशियल इंस्टीट्यूशन की बात करूंगा, एलआईसी का कितना था, इंश्योरेंस कंपनी का कितना था, ये सब हम बात करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं जून से। तो जून में और उस सॉरी मार्च से, मार्च और जून का जब हम कंपेयर करेंगे तो इसमें हम देखेंगे कि म्यूचुअल फंड पहले एक थे, अभी भी एक हैं, 200 शेयर था उनके पास, अभी भी 200 शेयर है। तो म्यूचुअल फंड में कोई जो है वो आ, मतलब कमी नहीं आई है, वो एज it is है। उसके बाद मार्च में फॉरेन पोर्टफोलियो पाँच था और उनके पास जो शेयर थे वो थे आपके दो करोड़ पच्चीस लाख सत्रह हजार पाँच सौ उनासी। उसमें से और जो जून में है, जून में अब हो गए हैं आपको पाँच लाख पंद्रह सॉरी इक्यावन लाख उनसठ हजार पाँच सौ पचास। तो इसमें से भी आप देखेंगे कि zero zero point seven nine percent की जो कमी आई है फॉरेन पोर्टफोलियो में। फिनेंशियल इंस्टीट्यूशन की बात करेंगे तो फिनेंशियल इंस्टीट्यूशन ने अपना जो है वो इसमें भी कोई कमी नहीं आई है, जितने मार्च में थे उतने ही जो है वो जून में है। एलआईसी की बात करेंगे, एलआईसी का भी जो है वो स्टेक उतना ही है, 1.59 पहले भी था और one one nine, one point five nine अभी भी है। इंश्योरेंस कंपनी की बात करेंगे तो इंश्योरेंस कंपनी ने भी अपनी होल्डिंग जो है वो बरकरार रखी है। मेन यहाँ पे हमें देखना है इंडिविजुअल जो थे हमारे, जिनका अप टू रुपीज टू लाख था, यानी जिन्होंने दो लाख रुपए तक का investment किया था, वो पहले हमारे पास जो थे वो दो लाख इक्कीस हजार चौंसठ थे मार्च में, और जो जून है, जून में दो लाख उनासी हजार दो सौ आठ आए हैं। यानी कि जो इंडिविजुअल्स की जो होल्डिंग थी दो लाख तक, उसमें अंठावन हजार एक सौ चौवालीस नए शेयर होल्डर आए हैं। ये अच्छी बात है और उन्होंने अपना शेयर जो है वो बढ़ाया है। यानी कि अगर आप देखेंगे तो मार्च की तुलना करेंगे जून से, तो आप देखेंगे कि नौ करोड़ बानवे लाख तीस हजार सात सौ पचहत्तर शेयर इन लोगों ने अपना खरीदा है। यानी कि जो छोटे इन्वेस्टर थे वो छोटे इन्वेस्टर बढ़े हैं और उनकी वो जो Shareholding परसेंटेज है वो 4.49 से बढ़ी है। यानी पहले मार्च में उनतीस पॉइंट तीन छः था, जो कि जून में बढ़ के तैंतीस पॉइंट आठ पाँच हो गया है। यानी इन्होंने चार दशमलव चार नौ प्रतिशत बढ़ाया है। और जो जिनका दो लाख रुपए से ज्यादा का investment था वो पहले 512 थे मार्च में, जून में 518 हो गए। और उनकी जो होल्डिंग है, यानी आप देखेंगे कि नंबर ऑफ शेयर होल्डर घटे हैं और परसेंटेज भी इनका सोलह दशमलव तीन एक था, जो कि अब तेरह दशमलव दो एक हो गया है, तो ये घटे हैं। तो ये हमारे लिए अच्छी बात है कि बड़े खिलाड़ी घटे हैं और छोटे प्लेयर्स बढ़े हैं, यानी कि नंबर ऑफ इन्वेस्टर, इन्वेस्टर जो है उसमें बढ़े हैं जून के अकॉर्डिंग।
एनबीएफसी जो थे वो पहले भी जो उनका जितना शेयर था अभी भी उतना ही शेयर है। जो ट्रस्ट का जो इसमें इक्विटी था मार्च में, जून में भी उतना ही है, इसमें भी कुछ चेंज नहीं आया है। जो एनआरआई है, एनआरआई का डेटा जो है थोड़ा सा चौंकाने वाला है। पहले पंद्रह लोग थे एनआरआई में, अब अठारह सौ उन्नीस सौ लोग हो गए हैं, यानी कि एनआरआई जो है वो तो बढ़े हैं, ठीक है, लेकिन पहले जो इनके पास इक्विटी था, इक्विटी घटा है, यानी इनमें से एनआरआई में से बहुत सारे लोगों ने अपना शेयर बेचा है। और ये आप देखेंगे तो ये आपका आता है सोलह लाख पैंतालीस हजार आठ सौ नवासी शेयर इन्होंने बेचे हैं, यानी जीरो दशमलव जीरो सात परसेंट की कमी आई है एनआरआई के शेयर में। क्लियरिंग्स मेंबर जो हैं वो पहले 75 थे, ये आश्चर्यजनक रूप से बढ़े हैं, अब ये 75 से बढ़ के तीन सौ छियानवे जो है वो शेयर होल्डर्स हो गए हैं, ठीक है। और इन्होंने अपने शेयर की संख्या भी काफी बढ़ाई है। पहले इनके पास जो था वो तीन लाख तेईस हजार, नहीं सॉरी, ये है हजार दस लाख दस लाख, बत्तीस लाख इकतीस हजार छियालीस शेयर था पहले इनके पास, जो कि अब बढ़ करके इनके पास हो गया है छियालीस लाख सात हजार पाँच सौ अड़तालीस, यानी जीरो दशमलव तीन नौ परसेंट से इन्होंने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। जो बॉडी ये थे, जो बॉडी कॉर्पोरेट थे, अगर आप बॉडी कॉर्पोरेट का देखेंगे तो ये पहले आठ सौ चौरानवे थे मार्च में, जून में ये 945 हुए हैं, यानी ये भी बढ़े हैं। और इन्होंने भी अपनी होल्डिंग जो है वो फाइव दशमलव फाइव सॉरी पाँच दशमलव चार सात परसेंट से बढ़ाई है। reliance का जो स्टेक था वो reliance का स्टेक इतना ही है, पहले भी उनका जो था सैंतीस दशमलव सात परसेंट था मार्च में, जुलाई में भी इनका, जून में भी इनका सैंतीस दशमलव सात परसेंट है और इनका इनमें जो है कोई भी चेंज नहीं आया है। जेएम फाइनेंशियल का आप देखेंगे तो जेएम फाइनेंशियल की एंट्री पहले नहीं थी पब्लिक होल्डिंग में या कहीं भी प्रमोटर्स में भी, लेकिन इसमें जेएम फाइनेंशियल की होल्डिंग आई है छः दशमलव एक पाँच परसेंट शेयर इनके हिस्से आया है, जो कि जैसा मैंने आपको शुरू में बताया था कि प्रमोटर्स जो छः दशमलव एक पाँच जो उनका होल्डिंग था वो लेकर के जेएम फाइनेंशियल को दे दिया गया है। तो इसमें जो अच्छी बात है वो इसमें दो तीन चीज़ें हैं। पहला तो चीज़ है कि जो एलआईसी था या जो हमारा पास ये म्यूचुअल फंड्स थे या जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन थे, ठीक है, इन्होंने अपनी कोई भी होल्डिंग जो है वो नहीं घटाई है। इंश्योरेंस कंपनी ने भी अपनी होल्डिंग नहीं घटाई है। और जो छोटे जो इन्वेस्टर्स थे वो बढ़े हैं, जो बड़े खिलाड़ी थे वो थोड़े घटे हैं, यानी उनके हाथ से निकल के शेयर छोटे इन्वेस्टरों के पास चला गया है, वो आप देख रहे हैं स्क्रीन पे। और जो छह दशमलव एक पाँच परसेंट जो प्रमोटर्स का था वो अब जेएम फाइनेंशियल के पास आया है। ये इसके अंदर जो है जो चेंजेस हैं वो आए हैं और ये कुछ अच्छा इंडिकेट करता है। लेकिन जैसा आप लोग को पता है कि तीन जुलाई से जब एलसी लगा है तो बहुत ज़्यादा जो है सो घमासान मचा है, मारकाट हुई है, इसमें बहुत से लोगों ने शेयर अपना बेचा है। ऐसा भी न्यूज़ निकल करके आ रहा था कि म्यूचुअल फंड्स ने भी अपना बेचा है। तो ये जो है जो अगला जो डेटा अपलोड होगा उसमें काफ़ी ज़्यादा इसमें हमें चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो ये था जो Shareholding Pattern पे अभी तक का जो मेरा ऑब्जर्वेशन है वो यही है। और इसमें छोटे इन्वेस्टरों की संख्या जो बढ़ी है ये बहुत अच्छी बात है। उन्होंने छोटे इन्वेस्टरों ने इसमें अपना जो है वो विश्वास दिखाया है और जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने गेम खेला है, वो काफ़ी बेच करके निकले हैं। तो इसी के साथ आ, मैं ये वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। बहुत छोटा सा वीडियो है, इसमें बताने को कोई बहुत ज़्यादा था नहीं मेरे पास। तो ये Disclaimer आप लोग देख लीजिए। इसमें मैं इस स्क्रिप्ट में आपको खरीदने या बेचने की सलाह नहीं दे रहा हूँ। आप अपने फंड एडवाइज़र से ज़रूर कंसल्ट करें अगर आपको शेयर खरीदना हो तो, या इस, कोई भी इक्विटी में पोजीशन बनानी हो। और S T K dot learning at Gmail dot com मेरा ईमेल I D है, इस पर आप मुझे इस ईमेल I D के थ्रू कम्युनिकेट कर सकते हैं। इसी के साथ मैं अपना वीडियो ख़त्म करता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।